हेलो एवरिवन मेरा नाम अनूब भर्दवाज है मैं गौर्मिंट आईटे करनाल में वायरमेन उनुदेश्चक के पतपर कारयत हूं अर्थात मैं वायरमेन की ट्रेड को पड़ाता हूं साथियो यदि आप किसी कोर्स में दाखला लेने के इच्छुक हैं तो आपको उस कोर्स के बारे में ग्यान होना अतियवश्चक है साथियो हर्याना राज्या में गौर्मिंट वा प्रैवेट आईडियाईज में लगबग 20-25 तरह के कोर्स करवाय जाते हैं जिनकी अवधी एक या दो वर्षकी होती है वायरमेन एक मुख्य ट्रेड है जिसकी अवधी दो वर्षकी होती है वायरमेन का अर्थ होता है तार मिस्त्री अर्थात जो व्यक्ति जो कारिगर्थ विजली की तारों से संबंदित कार्य करता है उसे हम वायरमेन कहते हैं या तार मिस्त्र कहते हैं यह दो वर्ष का कोर्स होता है इस कोर्स के दोरान आपको घरों की वाइरिंग के बारे में बताए जाता है फेक्ट्रियों में कैसे वाइरिंग की जाती है कारखानों में कैसे वाइरिंग की जाती है इन सभी की ट्रेनिंग दी जाती है इसके इलावा कोर्स के दोरान आपको घ भरों में प्रियोग होने वाले उपकरण जैसे tv, fridge, cooler, वाशिक मुशीन, AC यतियादी की जानकारी दी जाती है, उनकी repair and maintenance के बारे में सिखाया जाता है, बताया जाता है, इसके इलाबा फेक्ट्रियों में प्रियोग होने वाले motors, generator sets, उनकी control wiring, power wiring के बारे में आपको बताया ज जाती है उसकी generation, transmission और distribution के बारे में भी पढ़ाया जाता है उसके बारे में आपको training दी जाती है दो वर्ष का course करने के परश्चात आपको एक वर्ष की apprenticeship करवाई जाती है जो आपको किसी government या private firm में करवाई जाती है apprenticeship के दोरान आपको एक वर्ष के दोरान आपको आठ से नो हजार उपे प्रती महा stipend परदान किया जाता है साथियो इस trade को करने के परश्चात आप सवरोजगार, government job या private job कहीं भी नोकरी पा सकते हैं यदि आप government job पाने के इच्चुक हैं तो आप दो साल का course apprenticeship करने के पश्चात आप CTI करके अंधेशक के पद पर कारे रथ हो सकते हैं आप बिजली बोर्ड में ALM, line man या shift attendant के पद पर सरकारी नोकरी पा सकते हैं यदि आप सवरोजगार अपना कारे करना चाते हैं तो इस trade को करने के पश्चात आप केवल 1000 रुपे की tool kit खरीद कर अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं यदि आप कोई दुकान करना चाते हैं शौरूम करना चाते हैं तो आप विजली से सम्मंदित कारे की आप शौप या दुकान कर सकते हैं जिससे आप दो या तीन लोगों को रोजगार उपलब्द करवा सकते हैं मैं आपको सजस्ट करूँगा एडवाइस दूँगा कि आप यह कोर्स कीजिए और अपने भविश्य को उजवल बनाएं अधिक जानकारी के लिए आप किसी भी जिले की मुख्या इटे में जाकर विश्तित जानकारी प्राप कर सकते हैं धन्यवाद